जय हिंद। देखिएगा Ncl में जो आपके हेम ऑपरेटर 2023 की भर्ती है तो इसको लेकर जो आपके एग्जाम का एनालिसिस है आंसर के आने के बाद और जो आपकी Cut Off है वो हमने डिस्कस की थी। लेकिन यहाँ पर फिर से अब कुछ ऐसी नई अपडेट आई है जिसको देखकर आप खुश भी होंगे और जो आपका कंपटीशन है वो पहले के मुकाबले आपका बहुत ही कम रहने वाला है। यहाँ पर देखिए जो कंपटीशन है वो कम क्यों रहेगा और पहले जो Cut Off जानी थी उससे आपके कम से कम दो से लेकर तीन नंबर जो Cut Off है वो अब आपकी कम जाने वाली है। तो इन सब का क्या कारण है, जो Official डाटा है वो आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको पता होगा कि एक अक्टूबर को जो आपका एग्ज़ाम है वो कंडक्ट किया गया था, जिसमें टोटल आपकी 338 जो पोस्ट हैं वो अब की बार रहने वाली हैं। और यहाँ पर देखिए जो आपका रजिस्ट्रेशन हुआ था उसके आधार पर विद प्रूफ आपको हमने दिखाया था, वीडियो अवेलेबल है चैनल पर, आप देख सकते हैं कि टोटल सत्तर हज़ार के आसपास जो फॉर्म है वो आपके फिल किए गए थे। लेकिन अब यहाँ पर क्या हुआ है, एक जो कैंडिडेट हैं उन्होंने आरटीआई लगाई थी और उस आरटीआई का जवाब आया है जिसमें बताया गया है कि केवल और केवल तैंतीस हज़ार एक सौ बावन जो कैंडिडेट हैं इनके यहाँ पर जो एडमिट कार्ड हैं वो आपके आउट किए गए थे। ध्यान से सुन लीजिए, ये आपकी अटेंडेंस नहीं है, बल्कि जिन बच्चों ने फॉर्म फिल किया था तो उनमें से जिन बच्चों के फॉर्म एक्सेप्ट हुए थे, जिनके फॉर्म सही पाए गए थे, उनमें से मात्र तैंतीस हज़ार एक सौ बावन ऐसे कैंडिडेट हैं जो आपके एडमिट कार्ड के लिए शॉर्टलिस्ट हुए थे। अब यहाँ पर ये जो आपके तैंतीस हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट हैं इनमें से अगर हम बात करें कैटेगरी वाइज कितने बच्चों के एडमिट कार्ड आउट किए गए थे, तो यहाँ पर देखिएगा यूआर कैटेगरी में केवल और केवल चार हज़ार चार सौ उन्नीस जो कैंडिडेट हैं इनका एडमिट कार्ड यहाँ पर आउट हुआ था। ओबीसी में सबसे ज़्यादा हैं ग्यारह हज़ार एक सौ चौदह, ईडब्ल्यूएस में सबसे कम हैं तेरह सौ, एससी कैटेगरी में नंबर दो पर ज़्यादा कैंडिडेट हैं दस हज़ार तीन सौ नब्बे और एसटी कैटेगरी में हैं पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस। तो इतने कैंडिडेट हैं जिनका केवल एडमिट कार्ड आउट हुआ था। अब आपको पता है, आपने तो एग्ज़ाम दिया होगा, अगर ये आप वीडियो देख रहे हैं तो आपकी एग्ज़ाम जो अटेंडेंस है वो आपकी बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट नहीं थी। यहाँ पर जो अटेंडेंस है वो लगभग मैक्सिमम से मैक्सिमम सत्तर से लेकर अस्सी परसेंट के बीच में रह सकती है, इससे ज़्यादा अटेंडेंस किसी भी हालत में आपकी नहीं रही होगी। तो यहाँ पर हम मानकर चल सकते हैं कि केवल और केवल चौबीस से लेकर पच्चीस हज़ार के आसपास जो कैंडिडेट हैं वो आपके एग्ज़ाम देने के लिए पहुँचे हैं। और ये जो अटेंडेंस है वो बिल्कुल आपकी मैक्सिमम है, अटेंडेंस इससे कम हो सकती है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। और आपने देखा होगा कि जो एग्ज़ाम का लेवल था ड्राइवर के अगर हम बात करें एग्जाम के मुकाबले तो वो आपका हार्ड था, मॉडरेट से ज़्यादा बिल्कुल हार्ड एग्जाम जो है वो आपका हम बोल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको पता होगा कि आपके एग्जाम में न तो कोई नेगेटिव मार्किंग थी और क्योंकि आपका एग्जाम एक शिफ्ट में हुआ था इसलिए कोई भी जो आपका नॉर्मलाइजेशन है वो पेपर में नहीं हुआ है। और जो आपका स्कोर कार्ड है वो भी आउट हो चुका है, उसकी भी अपडेट आपको हमने दे दी थी और हमें पूरी उम्मीद है कि कितना आपका स्कोर है वो आपने चेक कर लिया होगा। आपकी कैटेगरी कौन सी है, आपका स्कोर कितना है, ये चीज़ जो है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इससे क्या होगा कि जो अदर कैंडिडेट हैं वो भी चेक कर पाएंगे कि कितना जो स्कोर है लगभग बच्चों का वो एवरेज आपका यहाँ पर देखने को मिला है। और Cut Off बताने से पहले आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए कि कम से कम जो आपकी Cut Off है वो कितनी जा सकती है। कम से कम का मतलब ये है कि आपका जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो कितना है। यहाँ पर जो देखिए आपका 100 नंबर का एग्जाम हुआ है, इस 100 नंबर में से यूआर और ईडब्ल्यूएस को कम से कम 50, ओबीसी, एससी, एसटी और एक्स सर्विसमैन को कम से कम जो 40 नंबर हैं वो लाने ज़रूरी हैं। यहाँ पर इतना स्कोर अगर आप करते हैं उसके बाद ही Cut Off आपकी कितनी बनती है उसमें आपको काउंट किया जाएगा। और यहाँ पर आपको पता है कि जो आपकी Cut Off है ना वो आपकी थोड़ी सी ज़्यादा जाने का जो कारण है वो है आपकी सिलेक्शन प्रोसेस है ईजी होने की वजह से। आपको पता है कि एग्ज़ाम के बाद अब न तो कोई आपका फिजिकल है, न कोई आपका इंटरव्यू है, न कोई आपका ड्राइविंग टेस्ट है। डायरेक्ट आपका क्या होगा, डायरेक्ट आपका डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसमें टोटल वैकेंसी के लगभग डेढ़ गुना के आसपास जो कैंडिडेट हैं वो आपके शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। तो इस वजह से आपकी जो Cut Off है वो थोड़ी सी ज़्यादा जा सकती है, वो भी ज़्यादा नहीं जाएगी, मैक्सिमम में आपका एक से दो नंबर का फ़र्क यहाँ पर देखने को मिल सकता है। ओके, अब हम बात करते हैं आपके Cut Off के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, जिन बच्चों ने हमारी पहले वाली वीडियो देखी थी तो आपको पता होगा कि ये जो आपकी Cut Off है वो आपको हमने बताई थी। और ये जो Cut Off है बिल्कुल आपके आंसर के आने के बाद जो आपका एक पूरा रिव्यू था उसके आधार पर आपको हमने बताई थी। लेकिन अब ये जो आपका डाटा सामने आया है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे कम फिलहाल में वैकेंसी के अकॉर्डिंग जो कम कंपटीशन है वो आपका यूआर कैटेगरी में है। लेकिन ये जो कंपटीशन है वो कम इसलिए नहीं रहेगा क्योंकि जो आपकी बाकी रिजर्व कैटेगरी हैं यहाँ पर ये जो है आपकी यूआर में काउंट हो सकती हैं अगर इनका स्कोर यूआर कैटेगरी के बराबर या फिर उससे ज़्यादा होता है। तो जो Cut Off आपकी यूआर की पहले तिरसठ से चौंसठ जानी थी, अब वो आपकी मैक्सिमम फिफ्टी नाइन उनसठ तक रह सकती है। ये जो Cut Off है ये आपकी अब की है और ये जो Cut Off है वो आपकी पहले वाली Cut Off है जो आपको हमने सत्तर हज़ार के आसपास जो फॉर्म थे उनके अकॉर्डिंग हमने बताई थी। लेकिन अब जो एडमिट कार्ड इश्यू हुए हैं, जो अटेंडेंस है और बाकी जो पॉइंट हैं उनके आधार पर ये Cut Off आपकी रहने वाली है। ओबीसी की जो Cut Off है सत्तावन से उनसठ जानी थी। हालांकि सबसे ज़्यादा कंपटीशन है ओबीसी कैटेगरी में, लेकिन आपको याद होना चाहिए कि ये जो आपकी कैटेगरी है वो यूआर में भी फाइट करने वाली है। तो Cut Off आपकी यहाँ पर अब अट्ठावन तक जा सकती है। ईडब्ल्यूएस की जो Cut Off है वो आपकी तिरपन से पचपन पहले बताई गई थी, लेकिन अब ये आपके तिरपन तक ही सीमित रहने वाली है। इसके बाद एससी की जो Cut Off है वो इक्यावन से तिरपन थी, लेकिन यहाँ पर एससी कैटेगरी में कंपटीशन अच्छा खासा है, तो अब जो Cut Off है वो आपकी चौवन, ये मैक्सिमम है, ये पचपन नहीं हो सकती है, तिरपन हो सकती है, लेकिन चौवन से ऊपर जाने का कोई भी यहाँ पर आपका चांस नहीं है। इसके बाद एसटी की उनचास से इक्यावन, तो यहाँ पर ये जो Cut Off है वो अब आपकी इक्यावन तक हो सकती है। और ओ इसके बाद जो एक्स सर्विसमैन है इनकी Cut Off आपकी बिल्कुल सेम रहेगी मैक्सिमम में चालीस से लेकर बयालीस तक। और याद रखिएगा ये जो Cut Off है वो आपके फाइनल Cut Off है, अगर इतना स्कोर आपका है तो बिल्कुल आपका फाइनल सिलेक्शन तय है। और यहाँ पर जो फाइनल Cut Off है ना वो इससे भी कम आपकी एक से दो नंबर जा सकती है। ऐसा क्यों है तो आपको पता होगा एसएसबी ड्राइवर की जो भर्ती है उसका रिजल्ट आ चुका है और यहाँ पर आपकी जो ज्वाइनिंग है वो भी उनको मिल चुकी है। तो इसकी वजह से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनका स्कोर अच्छा खासा है लेकिन अब वो ज्वाइन कर चुके हैं। इन सब के अलावा दिल्ली पुलिस ड्राइवर की भर्ती है जिसका रिजल्ट जल्दी ही आने वाला है, तो वो बच्चे भी आपके आपकी जो प्रोसेस है फाइनल सिलेक्शन की उससे बाहर होंगे, क्योंकि दिल्ली पुलिस को ज्वाइन करने के बाद वो आपके डीवी में भी नहीं पहुंचेंगे या फिर वो फाइनल ज्वाइन नहीं करेंगे। इन सब के अलावा सीआईएसएफ ड्राइवर की भर्ती है वो भी जस्ट कंप्लीट होने वाली है। जो आईटीबीपी ड्राइवर की भर्ती है वो भी चल रही है, उसका भी प्रोसेस आपका साथ साथ में जो है आपका फ़िलहाल में चल रहा है। तो इन सब का जो इफेक्ट है वो भी रहने वाला है, क्योंकि आपको पता है बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो हर आपके ड्राइवर भर्ती में देखने को मिलते हैं और जो आपका स्कोर अच्छा खासा प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर उनका अदर भर्ती में जाना भी आपकी Cut Off को एक से दो नंबर कम लेकर ज़रूर आएगा। तो ये आपकी नई अपडेट थी जो आपका डाटा आया है उसके अकॉर्डिंग। उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपके क्या राय है Cut Off के बारे में, आपका स्कोर वगैरह, कैटेगरी वगैरह, ये चीज़ जो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, तो आगे के अपडेट के लिए जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।